आज हम टेक्ट्चर लाइट्स लाइटिंग मेत्र सिखेंगे जिसे मैंने यहाँ पे एक प्लेन ले लिया और मटेरियल एडिटर में जाके स्टांडर्ड मटेरियल लिया मैंने आलेड़े कुछ इमेजेस डाउनलोड करके रखें जैसी की मैप चेकर मैप इसको अगर इंप्लेमेंट करता हूँ आसाइन शो दी मटेरियल तो यह प्लेन पे जो टेक्ट्चर दिखाई देता है वो तो सही ही है लेकिन जो complex shape होगा, cylinder होगा, spare होगा उसके ओपर जो भामें इसको implement करते है तो उसमें दिक्कत होता है जैसे UVW Map इसको हम देखते हैं, एक UVW Map जो है to adjust mapping it defines how this material will be viewed UVW Mapping में planar होता है, by default planar आता है लेकिन जब हमारा cylindrical material होगा या फिर spherical होगा तो उस material पे जिसे यहाँ पे एक spare ले ले लेते है एक cylinder ले ले लेते है उसके ओपर ये check map implement करते है जब हम देखते हैं कि check map पे ये सही तरके से implement नहीं हुआ है UVW Map करते है ये जो check आना चाहिए था top पे सही आया हुआ है cylinder के लेकिन side में आप देखेंगे तो black and white के बीच में एक shading है वो proper तरीके से implement नहीं हुआ है तो इसलिए UVW Map का इस्तेमाल करके इस तरह से जो clear है top पे वैसे ही top और bottom में clear लेकिन side में clear नहीं है तो उसको clear करने के लिए आपको cylindrical जब select करेंगे और cap को भी tick करेंगे तो perfectly यह जो check map है वो implement होगा इसलिए UVW Map का इस्तेमाल किया जाता है by default यह planner पे होता है हमें इसको shape के साब से change करना है spherical है तो spherical को select करके आप UVW Map spherical implement कीजिए spare मैंने select किया यहाँ पे उसके बाद UVW Map पे मैंने click किया और मैंने spherical क्लिक किया तो यह बिलकूल perfectly जो check map है spare पे implement हो गया यहाँ पर जाकर one one check किया हुआ है तो one one होगा number of checks हम UV Tile को adjust करके भी change कर सकते है दो तिन तरीके है और जो तीसरा तरीका है आप गिज्मो में इसको select करके फिर resize tool है उसको इसको इस्तिमाल करके यह तीसरे तरीके से आप इसको number of tiles बढ़ा सकते हो और map को आप ज्यादा डेंश कर सकते हो और map रिपीट होता रहेगा हम एक plane लेते हैं मैंने कुछ images डाउनलोड करी है जैसे कि brick wall का image है रोड का image है उसको हम road और wall बनाते हैं एक मैंने plane ले लिया दुसरे इस पे और मैंने मैंने y-axis पे y और x-axis पे एक road के लिए plane बनाया दो planes मैंने बनाया स्टैंडर्ड material लेके material wall मैंने उसको नाम दिया उसको implement किया diffuse general bitmap इसके बाद मैंने जहां पे image सेव करी थी वहां से मैंने brick का एक image उठा लिया उसके ओपर image लग गई इसको हमने ev map लगाया हम लेंग्थ ev map हमने गलत जगा पर लगाया हुआ है ev map यहां पर हमने select करके ev map लगाया और उसको लेंग्थ को जब adjust करते है तो इस तरीके से brick का size चेंज होता है image रिपीट होती है गिजमो को select करके फिर हम इसको reshape कर सकते है इस तरीके से ज़्यादा इटे उसमें आगई image को adjust इसमें दिक्कत यह है कि आपको सही तरीके से यह repeat जब होगा तो एक line में नहीं आएगा इसको आपको take care करना है Photoshop में आप edit करोगे तो यह सही रहेगा गिजमो पे क्लिक करके फिर आप x y axis से या फिर z axis से आप इसको image को map को resize कर सकते हो रोड की हमने size बढ़ा दी है 3D view में हम देखते है perspective में रोड पे हम रोड का material implement करेंगे edit में plane में जाके plane को select करके उसके length और width हमने change की फिर इसमें जाके हमने standard material लिया इसको नाम दिया material road इसका output हमने उसको implement कर दिया फिर general bitmap road का material select किया इसके बाद left click के और के show material कर दिया यह थोड़ा उल्टा लग गया इसको हम rotate करेंगे घिजमोपे क्लिक करना है आपको उसके बाद rotate tool का इस्टेमाल करके फिर snapping on कर दी और हमने exactly 90 degree पे उसको snap करके इसके रोटेट किया यह वी डव्य मैप planar by default है वो सही है इसको हमने रिसेप किया रिसाइज किया इस तरह के से आप रोड का texture शेंज कर सकते हो यहां पर हम अभी create में जाके आटोग्रेड on करके box लेते हैं एक box बनाते हैं advertising frame बनाने के लिए आटोग्रेड आफ कर दिया जो हमारा purpose process all हो गया तो हमेशा आटोग्रेड आफ करते रहेगा इस box को हमने edit modify में जाके box को हमने editable polymica note किया उसके बाद उपर का plane select करके हमने उसको insert किया उसके बाद extrude down कर दिया अंदर frame तैर हो गया इसको हमने id assign करना है select invert उसको दूसरा number का id दे दिया materials को color shape change करने के लिए id देने चुरूरी है पहले का id 1 है दूसरे का जो frame है उसका id number 2 है फिर यहां पे और एक material लेके standard material या फिर multi sub object लेंगे क्योंकि हमने यहां पे quantity दो कर दी एक frame का material है और एक अंदर वाला material है जहां पर अड़ोटाइज लगेगी फिर हमने standard material लेकर मुल्टी sub object को इसको implement किया scan line material 1 material 2 diffuse color में जाके bit में आपको select करके हमने car को select किया और इसको पहले इस पर हमने implement कर दिया दूसरा जो है हमारा frame का matter है कि इसको कि हमने frame का एक typical color दिया इस तरह के का specular level हमने change किया ताकि यह थोड़ा shiny दिखे glossiness हमने improve किया यहां पर ऊड़ का texture हम दे सकते हैं अगर ऊड़ का texture चाहिए तो frame को हम ऊड़ दे सकते हैं ऊड़ की जगा पर मैं यहीं रख रहा हूं जो हमने glossy material इसके उपर implement किया इंप्लेमेंट करने के बाद उसको हमें राइट क्लिक करके show material show shaded material दिखाना है इस तरह के से frame तयार हो गया render करके देखते हैं इसको rendering करते हैं हमेशा setting कीजिए no exposure control इस तरह के साब देख सकते हो वाल पर एड़ोटाइस ताहर होगी इसको वाल को हम rotate करके copy बनाएंगे इसको move कर देंगे पीछे की तरफ मौटूल का इस्तेमाल करके हमने दिवार को कुस तरफ किसका दिया प्लेइन रोड है उसको थोड़ा बढ़ा कर लेते हैं दिवार को हमने सही तरके से रख दिया डिस्टनस पे बीच में कोई गली वगरा है वैसा दिखाया है कोई गली जा रही है दो दिवारों के बीच में अभी हमने इसको नाम दिया लाइट्स फाइल को इम दबाकर मटेरिल्स मेनू आ गया है बीट मैप में हम बंप्स दे सकते है बंपस से ज़्वादा टेक्चर क्लियर दिखेगा यहाँ पे जाकर आपको बंपस का क्वांटिटी चेंज कर सकते हैं ज़्वादा क्लियर दिखने के लिए बंप को सिलेट करके मैंने इसका कॉंटिटी ज्यादा कर दिया है 50 अगर फोटोशॉप में लेके इसको अगर हम ब्लैक और वाइट में कनवर्ट करते और उसके बाद बंप लगाते तो ज्यादा सही रहता बहुती क्लियर इमेज दिखाए देता बंप देखिये इठो का structure जो है बहुती clear दिख़ रहा है बंप लगाने से course दिख रहा है ज्यादा clear दिख रहा है पहले से actual life में इसा ही material होता है इसको हम camera implement कर सकते हैं जो scene हमने बनाया यहाँ पर camera में जाके vray का camera नहीं होता है आपको तो standard camera पर जाना पड़ेगा, physical, physical camera, यहां से हमने top view से camera लगा है, front view की तरफ, दिवार की, front दिवार की तरफ, जहां पर अड़ोटाइज रखी है, top view में जाके आपको camera लगाना है, तो camera का सी दबाने से, इस तरीके से camera का view आपको दिखाए देगा, standard camera, physical, आप इसको rendering करके देख सकते हो, custom अरग अरग टाइब के camera का lens है, camera में चार चीज़े होती है, preset होता है, custom कर सकते हो, उसके बाद, custom, aperture value, lens opening, aperture value आगे, जितना आप ज़्यादा देंगे, उतना ज़्यादा lens open होगा, shutter speed होता है, जितना ज़्यादा speed से shutter, आप open close करोगे, उतना कम light अंदर जाएगी, उसको f stop बोलते है, f by 8, f by 11, f by 11 अगर केर करते हो, तो आपको अंधेरा सा दिखाए देगा, क्योंकि shutter ज़्यादा speed से open हो रहा है, shutter अगर बहुत slowly open होगा, तो ज़्यादा light अंदर जाएगा camera के, और आपको bright scene देखेगा, exposure, exposure gain होता है, ISO होता है, if shutter speed, तीसरी चीज़ मैंने बताई, पहली जो है preset है, दुसरा है aperture value है, यानि कि lens की opening, तीसरा है shutter speed है, ज़्यादा है ISO, so shutter speed अगर ज़्यादा है, तो less light जाएगा, अगर shutter speed कम है, तो कम light जाएगा, one per second इस standard होता है, shutter speed, focal length छेश करके आप इस तरीके से, आप adjust कर सकते हो, जो fourth parameter है ISO का, उससे आपको पता चलता है कि, film कितना sensitive है, आजकल digital capturing होता है, पहले जबाने में films होती थी, उसकी sensitivity आती थी against the light, C दबाने से आपको camera आ जाएगा, फिर से सीधा बाने से camera डिसेबल हो जाएगा, aperture value, lens opening, यहाँ पे तीन की जगा 8 कर देते हैं, तो ज्यादा wide lens open होगा, जैसे हम यहाँ पे aperture value 6 रखते हैं, shutter का standard speed 1 per second होता है, यह फिर आप अलग seconds लिख सकते हो, लिकिन हम standard रखेंगे, shutter का duration आप adjust कर सकते हो, 1 in 1000, exposure gain manual अगर आप set करते हो, ISO, इसको render करके देखते हैं हम, काफी bright है, duration अगर हम, कम करते हैं, 10 कर देते हैं, तो render करके देखिए, क्योंकि shutter open है ज्यादा समय तक, तो इसलिए ज़्यादा light गया, bright दिख रहा है, manual में हम 100 करते हैं, exposure gain, तो यह ठीक हो गया है, so aperture value, duration, और, आपका, duration को change करके, और exposure gain, यह तेन main चीज़े हैं, इसको control करके आप, views को, control कर सकते हो, camera से आप उसको capture कर सकते हो, camera setting बहुत important है, तो camera में यह तीन चीज़े आपने सेखि, aperture value, shutter speed, duration, exposure gain, manual करके उसको कैसे adjust करना है, render करके आप देख सकते हो, तो यह जो दिख रहा है, यह सब camera का direction से, हमने camera लगाया हुआ है, और additional हम कुछ, chumper box लगाते हैं यहाँ पर, sense create करने के लिए, यह मैंने एक chumper box लगा दिया, एक chumper cylinder लगा दिया हमने यहाँ पर, extended primitives में जाके, जो आपने पहले सिखा हुआ है, edit में जाके, fillet segments ज्यादा स्मूथ कर दिया, इस सर्गे से काफी bright दिख रहा है, फिर render करके देखते हैं, इन दोनों को हम material या color assign करते हैं, आपको फिर से कोई standard material लेना है, scan line, उसके बाद उसको हम color देंगे, एक particular glossiness देगा उसको, specular levels हमने change करी, और M दबा के material editor को फिर से आपस लेके आएंगे, side में करके उसको फिर output ये materials फिर हमको assign कर देंगे, selection को, उसी तरीके से render करके देखेंगे, दोनों को हमने select किया था, तो इस तरीके से material उसके पर implement हो गया, ये by default lighting है, हम अब lighting पर आएंगे, specific lighting हम देंगे इसको, एक day scene तैयर करेंगे, और night scene तैयर करेंगे, extended primitives, lighting, standard, target, direct, ये target direct हमने light इस पे दिया, top view में जाके, इसको हमने सामने से light दिया, side से भी हम light को, source को direction चेंज करते हैं इस तरीके से, directional parameters, hotspot beam को हमने बढ़ा दिया, ज्यादा area को cover किया, targeted, इसका मतलब भी fix हो गया, render setup में जाके, उसका change किया dimensions, इस तरीके से clear दिख रहा है, हमने बंप setup किया, इसे clarity बढ़ गई, bricks की, यह objects को हमने material assign किया, glossiness दिया, उसके बद हमने light setup किया, उसके बद लाइट focus किया, इसको हम color देते हैं, थोड़ा सा light का जो है color, change करते हैं, morning का जो है light, इस तरीके से दिखाए देगा, tint change किया light का, create में जाके, light में, create में जाके, standard, hominy light लगाते है, या फिर sky light लगाते है, multiplier, multiplier हमने 0.4 कर दिया, render erase पर sample हमने 10 कर दिये, render करके देखते हैं, direct target, off कर दिया हमने, जो हमने पहले light लगाया था, उसको हमने off कर दिया, जो हमने नए light लगाया हुआ है, उसको on कर दिया, तो इस तरीके से, या आपको lighting effects दिखेंगे, blue करने से, इस तरीके से, blueish tint आ जाएगा, हमने अभी lights को on किया, on करने से, फिर या bright हो जाएगा, इस तरीके से, day color का effect इसमें दिखाई दे रहा है, इसको हम day नाम दे दिया, अभी हम night का scene करेंगे, तीनों को हमने select किया, इसको off किया, हमने delete कर दिया, जो भी lights हमने बनाया थे, सब delete कर दिया हो उसको, अभी, lights लगाते हैं, जो advertise लगाई है उसके उपर, free direct light इसके उपर लगाएंगे, target spot, हमने light लगाया, spotlight parameters, इसको हमने change किया, spot को हमने change किया, इस तरीके से, इसको हमने shift ड्रैग करके, एक और copy बनाई, इसको हम पहले setting कर देते हैं, इस light को, इस तरीके से, ये focus, जो है, इतना दिख रहा है, सारे lights हमने off कर दिया, इस तरीव ये light चाल रहे, for attenuation हमने change कर दिया, इस light को हम shift ड्रैग करके, copy कर रहे हैं, copy, instance, instance इसलिए करना पढ़ रहा है, क्योंकि दोनों lights की property अगर change करेंगे, तो वो सेम तरीके से change होगी, अब हम render करके देखते हैं, इस तरीके से, ये light आपको दिखाई देगा, तो night का ऐसा effect दिखेगा, far attenuation को uncheck कर दिया, light को थोड़ा intensity बढ़ा दी, multiplier factor बढ़ा के intensity अगर, art intensity करने के बाद आपको ज़्याजा light दिखाई देगा, ये उमनी light को हमने copy कर लिया, दुसरा light यहाँ पे हम लगा रहे हैं, तो दोनों तरफ इस तरीके से light दिखाई देगा, multiplier जो है, इसका हम बढ़ाते है, light का कार के उपर जो है, इसका जो है, far attenuation को हमने change किया, तो अबटाइज के उपर जो, अबटाइज को हमने आफ किया भी, अबटाइज को दुसरी को भी आफ के, दोनों को हमने आफ कर दिया, अभी हम चेक करते है, अबटाइज जो है, उसका उपर किस तरह किसे, रेंडर करके, स्रीव यही दिखाए देगा, अंधिरा चाया हुआ है चारो तरफ, लाइट के, लाइट को हम इसी तरीके से मूव करके, उसको अज़िस कर रहे हैं, फॉकस, अटेनिवेशन को, हम far attenuation को बढ़ा दिया, तो far attenuation को बढ़ाने से, फिर इस तरीके से, लाइट दिखाए देगा, front view से हम, हमने इसको और अज़िस किया, दोनों लाइट को, रेंडर करके, इस वरकार से, वो डिवार के उपर भी आएगा, तो attenuation बढ़ाने से, उसका जो length है, लाइट का वो बढ़ जाता है, यहाँ पर लाइट में, हम फिर से, टार्गेट लाइट लगाएंगे, यहाँ पर हमने टार्गेट लाइट लगाया, लाइट को अड्जेस कर लिया, रेंडर करके देखते हैं, इस तरह के से लाइट आपको दिखाए देगा, एड़िट में जाके, हम टार्गेट लाइट का, चेंज करते हैं, रेंडर करते हैं, अगर करते हैं तो यह इस तरह के से, ट्रेंगुलर, इसका फोकुस आपको दिखाए देगा, ओम्नी जूरो टू, इस तरह के से आपको दिखाए देगा, फोटोमेट्रिक लाइट, इसको जो पैरामेटर से उसके सबसे, उसका लाइट पड़ेगा, रेंडर करके देखते हैं, इस तरह के से एफिक्ट होगा, दूसरा लाइट हमने कॉपी किया, इंस्टन्स करके, इस तरह के से यह लाइट आ रहा है, प्यूट अफेक्ट था, उसका हमें निकाल दिया, पॉटोमेट्रिक लाइट, टारगेट लाइट्स, स्पोट लाइट, इसको हम एड़ेस्ट करते हैं, यह अलग टाइप का लाइट है, इससे नैचरल इफेक्ट आता है, इसको नाइट व्यू का शेप दिया, और पीछे एक और बल्प लगा के देखते हैं, इस गली में, हम अभी टारगेट लाइट लेकर, आटो ग्रेड करके उससे दिवार पे लाइट को लगाते हैं, इनिफॉर्म, इनिफॉर्म डिफ्यूज लाइट, लाइट को हम एड़ेस्ट करते हैं, और रखा है उस लाइट को, टारगेट लाइट को आफ कर दिया, तो वो शिफ्ट हो सकता है, इसको मिडल में हमने ले लिया, अब फ्री हो गया टारगेट लाइट को अन्चेप करने से, हमें भी इसको रेंडरिंग करके देखते हैं, क्या एफेक्ट आता है, अभी कुछ दिखाई नहीं दे रहा है फिलाल, टॉप फ्यू में जाके इसको लाइट कॉम ने शिलेट किया, यहां पर परसिंटेज जो है डीमिंग का उसको बढ़ा दिया, देखते हैं क्या होता है, अभी भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, थोड़ा सा लाइट दिखाई दे रहा है, हमने फिर इसको स्टेडियूम का थाउदन वॉट का लैंप लगा दिया, बड़ा, अभी भी उसने दिखाई दे रहा है, इसका मतलब यह लैंप जो है बहुत दूर लगा हुआ है, इसको हमको टॉप व्यूम में जाके फिर से दिवार के पास में लाना पड़ेगा, हम इसको जिवार के पास लेके आए, अब थोड़ा सा ब्राइट लेट पढ़ रहा है, साइड में, इस तरीके से अभी इसको अड़ेस्ट करने के बाद, अन्रेड वॉट हालोजन बल्प कर दिया, इसका भी इंटेंसिटी कम है, इसमें अड़ेस्मेंट के पेरामेटर से परसेंटेश को हमने डिमिंग के परसेंटेश को बढ़ा दिया, अब ब्राइट हो गया, लग रहा है कि पीछे कुछ अब आक्टिविटीज हो रही है, इसलिए लाइट लगा हुआ है, तो इस तरह किसे लाइट का एफिक्ट आप दिखा सकते हैं, हम इस इमेज को अभी बैक्गराउंड गे तोर पे स्काई का इमेज लगाते हैं, इंटरनेट से मैंने स्काई का इमेज डाउनलोड कर लिया, इमेज को मैंने स्काई करके सेव कर लिया, इसके बाद इसको स्काई को मैंने मटिरियल्स में इंपोर्ट किया, इस तरीके से background में sky image लग गया environment effects color environment map के अंदर map में मैंने sky का image दिया इन्वार्मेंट टेक्चर अगर करता हूँ तो इस तरीके से एक इमेज काफी जगा पर ग्राउंड पर आ जाएगी वह नहीं चाहिए हमें इन्वार्मेंट पर आपको क्लिक करना है इन्वार्मेंट के क्लिक करने के बाद नेविगेटर मैपस स्काई एक सरके से आप बैगराउंड सेट कर सकते हो इन्वार्मेट कर चाहिए करना है